असलाम अलेकूं कैसे आप सर्भूमी देखायलियस होंगे इस वक्त मैं बना रही हूं सिंपल सी चिकन कड़ाई और बहुत ही लजीज और बहुत मज़ेदार बनाई थी मैं पिछल दफ़ा जो बना बनी थी सबको बहुत पसंद आई थी घर में इसकी रेसिबी भी आप सबसे खेए शेर कर रहे हूं बहुत सिंपल प्यास ब्राउन कर लिए अच्छा ये देखिएगा प्यास ब्राउन हो चुके हैं और ये तकरीवत दो प्यास मैंने लिए यह हमारी चिकन अपिसकंदर हमारी चिकन जाएगी लगी पर निक्वार्द के जीच निखीत में बना रहे है और ये टेमाटर सा करीबन ये चेट रे नॉर्मल साइज के धिता यह चले गए क्रीमी स्टाइब में बनी थी ख्रीमि ऐधनिया पाऊडर धुशा है। और यह हैं खल्दी पाउडर थोड़ा सा अच्छ लाल मिर्च जो है न हो बहुत कम यूज करूंगी मैं इसमें तक क्रीबर यह देखिए आदर चमच लाल मिर्च कम जाएगी इसकंदर और इसकंदर जाएगा यह देखिए वाइट पीपर जाएगा इसकंदर यह निकेस सुफ यह काली मिर्च कम अफाली बिल्कुल एंड में उसब और चिज़गी है आदर करीं वह है यह तन्या यह दिखेगा धनिया और इसके एलावा एजीरा है और कि इसका मैं मैंने ना ब्राउं करके अंडार्व Curry न मैंनेके बार ने थोड़त अजवाइंग श्यामीश अगा धा आपने बाहर से मंगवाई यह ऐसे जहरे हैं लेकिन तरीके ते बनाई है तो फिर मैंने सोचा आप सबसे भी मैं शेयर करूं कि सब इतनी घर में पसंद आई है तो आप सब भी इस तरीके से बनाएं बहुत सिंपल है और जटपट रेडी हो जाती है तो मज़ेदार बनती है बहुत है और इसके लावा गया यह यह ज़िए और हरी मीचे में पात यह काटके रखी यह विकुल रोगष शामिल करेंगी शुद में तो फिर मैं इसमें दही और हरी बीचा आप कर लीए अच्छ तो दो टेमांटर कर चुके है अब मैं इसमें नमक एड़ नहीं द्याते ह कर रही हूं है अधार के नमक इसमें जाएगा ज़िए तेमाटर काफी गल चुके है अब मैं इसको तेज आज पे अच्छी तरह से इसको भून लूँगी इसका पानी टेमाटर का ड्राइ हो जाए तो तो इसमें दही आड़ करने लगी हूं यह दिखे तो यह तो इसमें दही आड़ करती है यह दिः इसमें ज़ी आड़ी मेल्ट हो जाए दही तो मैं भी में धनिया वरा जो मैंने अलोट के रखा हुआ है अब उसमाटर के रखा वह एका कि जो दही बच जाती है उसे में फ्रीज कर देती हूं और इससमाटरू में जूज करती है मेथि का बहुत ज्यादा पसंद है और यह क्रीमी क्रीमी टाइप बनेगी बिल्कुल जैसे आपको अगोटल में जैसे आप क्रीमी हांडी खाते हैं बिल्कुल इसी टाइप की बन जाएगी इसकी मेरे हजबन करें तुमने क्या इसी चीज इसमें यूज की है कि इसी मज़ेदार यह बनी है आप सब जरूर ट्राइप कीजेगा इस तरह से अच्छा यह थोड़ा यह दही मेल्ट हो जाए इसके बाद में जो भी एड करते हो आपको तब को बताती है काफी पानी ड्राय हो रहा है तो इस स्टेज पर मैं एड करूंगी यह अपना कुटा हुआ जीरा और धनिया तक्रीबन यह मेरे पाद छोटे वाले चमच हैं यह वाले इसे तीन चमच मैंने शामिल करते हैं इसे मिक्स करूंगी मैं बहुत अच्छी आ रही है इसके बहुत अच्छी हुश्व हुए अच्छा साथ है मैं इसके कसूरी मैठी बोड़ी शामिल कर दूंगी इसको अच्छी तासे ढूंके फिर यह रेडियो जाएगा अच्छा तो यह इसे मिक्स करूंगी मैं अब इसको अच्छी तरह से भूनगी जब रेडी हो जाएगी कड़ाई तो फिर वे इसका फाइनल लुका आपको दिखागी अच्छा यह देखेगा हमारी जो कड़ाई है क्रीमी कड़ाई वह देखे रेडी हो चुकी है क्या है जबरदस लग रही है मैंने क्रीम एडी के लेकिन जड़ी की वज़े से इतनी क्रीमी फ्लेवर आता है इसका और यह रेडी हो चुका है बस इतना में ग्रेवी रखनी तो चाहिए होती है बच्चों को तो यह मैं रखोंगे और काफी में मैं इसको ड्राइ कर चुके हूं और यह दुटी जनी जनी की मज़दार यह बनी है अम मैं यह बन कर दोगे अच्छा यह रेडी हो चुकी हमारी कड़ा आई अच्छा एक और चीजी मुझे आप से शेयर करन और मेरे हस्बंड इस कड़ाई का रिवियू आपको देंगे कैसी बनी है और साथ में मैंने अपना वो गिफ्ट जो मेरे बेटे ने मुझे दिया है वह भी आप से शेयर करूंगे यह कड़ाई सब्सक्राइब और यह खाने का भी मुझे बताएंगे मेरे हस्बंड देखें यमी यमी से लग रहा है इस तरह बहुत सिंपल तरीके से बहुत जटपटी रिडी होती है यह कड़ाई न और फ्लेवर बहुत जबर दरसत होता है और यह धनिया जीरा जो मैंने आड़ कहना है आप इस तरह बना के जरूर रखेगा तो इससे और उसमें थोड़े सा अच्छे आती है यह देखिएगा यह है मेरी यमी यमी सी कड़ाई रेडी हो गई है और मेरे गरम गरम नान मंगवाएं हैं और मेरे हस्बंड आ चुके है माशाइल्ला में इनका वेट कर रही थी यह आ गए है अब यह खारी ने पिछल बार जब खाई थे न तो बहुत इन कैसे कैसे सलाम तो कर दें चाहिए अब बताएं कैसी यह चल्दी सबताएं मैं फिर अभी मैंने अब वो जो जैना मुझे गिफ्ट दिया नहीं उसका अन्बॉक्सिंग भी करने है ठीक है कैसी मज़ेदा रहे ना कड़ाई अब फिर अन्बॉक्सिंग करते हैं जरा रेस्ट गरी कर ले खाना-काने के बाद अब झाहिए वो जीसे करती हूं कि अच्छा तो विवर्स मेरा जो गिफ्ट थे नहीं मैं आप सबसे शेयर कर रहे हूं जोहें मुझे दे रहे हुए हैं क्योंकि जैन सो चुके हैं और टाइम देखें काफी जादा उचुका सवाई एक बच मुझे उसे काता ममा अब आप इससे वीडियो बनाएंगी आइफोन से और कलर भी बहुत प्यारा है मैं आप सब को दिखाती हूं और आप सब खुद गैस कीजिएगा के यह कौन सा मॉबाइल है ऌठी कई मैज अचल प्यारा यह थे और सबहुन उचे के और लिख सिच्टलेश्ट अचल है आपंपया श्यूंता सका इसका सबसे जादा पसंदा शाच और सामने सीच्पाइड यह देखेगा कि यह देखे गा कितना प्यारा है यह देखा यह देखे कितना प्यारा लग रहा है तो हुब सब ㄮसां से मूपाइल है और गोल्डन कलर का ताप्यारा और इसके साथ हमें यह मिले हैं क्या-क्या चीज अचेज़ है नहीं कि के बिल से चार्विंगेबल यह हैं एंड फ्री औरिजनल एंड विचनल है और यह उसका लिए खुल चुके हैं और यूज कर चुके हैं लेकिन मैं आप सबसे शेयर नहीं किया मैंने काई यह काई मेरे जान ने सब कुछ प्रॉपर मुझे रेडी करके दिया है काई बी लगा के और इसक और यह कवर भी ट्रांसपरेंट है और यह कवर पूरा रेडी करके मुझे मुझे मुबाइल से दिया है माशालला अपना प्यारा है और मैं बता दूं आप सब समझते गयो होंगे कि यह कौन सा मुबाइल है 11 pro max है और माशालला बहुत प्यारा सेट है यह यह मुझे जैन न मैं अब आपना मैं अपनी वीडियो जो बनाती है वो इन्फिनेक्स से बनाती हूं नोट कौन सा है नोट 7 8 है नोट 7 है इन्फिनेक्स मेरे पास मैं उससे वीडियो बनाती हूं तो मुझे जैन निका है आप मनने ममा इससे बनानी है वीडियो इस प्यारे से मुबाइल से ब अब मैं इससे बनाओंगी वीडियो इंशाल्ला पिर आपको ज्यादा बेहतर रिजल्ट मिलेगा उखाना वारत हम खाचुके थे जैन थक्या थे मुझे नीधार यह कल बनाएंगे लेकिन मुझे असल में आज अपनी वीडियो का अफ्लोट करनी है कल आप सब यह वीडियो द आपको नदर आ रहा है मेरे मुबाल में लेकिन गोल्डन कलर है तो बस अब मैं अपनी वीडियो का यहीं पैंट करूंगी रानी की दुनिया को सब्सक्राइब लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा हाई के बोल तो बेटा हाई तो बोलो पहले तो अब मैं अपनी वीडियो क यहीं पैंट करूंगी रानी की दुनिया को सब्सक्राइब लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा ओके लाइख अपना बहुत जाता ख्यार रखियेगा